अम्बूस के दोरान एक वहन अम्बूस के स्थान के समिप पहुचा उसे रूकने का इसारा और प्रयास किया गया रूकने की बजाएं वहन दोरा उस जगह से तेजी से निकलने का प्रयास किया गया जिसके उपरांत इस आशंका पर कि वहन में संदिक विद्रोही जा रहे थे वहन पर गोली चलाई गई जिससे वहन में सवार आठ व्यक्तियों में से छे व्यक्तियों की मुरुत्ति हुई बाद में ये गलत पहचान का मामला पाया गया जो दो लोग गायल हुए थे उन्हें सेना द्वारा ही इलाज हेतु नद्धी की स्वास्त केंद्र में ले जाया गाया यह समाचार प्राप्थ होने के बाद स्थानिक ग्रामिनों ने सेना की टुकडी को घेर लिया दो वाहनों को जला दिया और उन पर हमला किया इसके परिणाम सरुप सुरुकसा बलके एक जवान की मृत्ति हो गई तथा कई अन्य जवान गायल हो गए अपनी सुरुकसा में तथा भीड को तितर बितर करने के लिए सुरुकसा बलो को गोली चलानी पड़ी जिससे साथ और नागरीकों की मृत्ति हो गई तथा कुछ अन्य गायल हो गई स्थानिय प्रसाशन और पूलिस ने स्थिती को सामान्य करने के प्रयास किये हैं अभी स्थिती तनावपुन लेकिन नियंत्रण में बनी उलिए पूलिस महानिर्देशक नागालेन और आयुक नागालेन ने दिनाग 5 बार 21 को गटना स्थर का दोरा किया ताजित पूलिस स्थाने में गटना के बारे में प्राथमी की दर्ज की गई है और मामले की गंभीरता को ध्यान में रखते हुए इस मामले को राज्य अपराज पूलिस स्टेशन को जांच के लिए स्वांप दिया गया है इस संदर में एक विशेज जांच टीम SIT का गठन किया गया है जिसे एक महा के अंदर जांच पूरी करने के निर्देश दिये गए हैं उपरोत गठना के पस्चात दिनांग 5-12-21 की साम में लगबग 200 लोगों की उद्वेलित भीड ने मोन सहर में असम राइफल की कंपनी ओपरेटिंग बेस पर तोडफोर की भीड ने COB के मकान में आग लगाई जिसके उपरान असम राइफल की टुकुडी को भीड को तितर बितर करने के लिए गोली चलानी पड़ी इसके कारण एक और नागरिक की मृत्यू हो गई और एक अन्य गायल हो गया प्रभाविक सित्र में किसी और अप्रिय गटना को रोकने के लिए अत्रिक्त बलों की तेहनाती कर दी गई है सेना की तीन कोर मुख्याले द्वारा एक प्रेश वक्तव्य जारी किया गया है जिसमें नीडोस नागरिकों की दुखद मृत्यू के गटना करम पर अत्यादीत दूख सेना द्वारा व्यक्त किया गया है सेना द्वारा इन दुरुभाग्यपूर्ण मृत्यु के कारण, कारणों की जहांच उच्चतम स्तरपर की जा रही है और कानून के अनुसार सम्मूचित कारेवाही की जाएगी घटना की सुचना मिलने पर मैंने ततकाल नागेलेंड के घवरनर और मुख्यमंत्री जी से संपर किया गुरू मंत्राले द्वारा भी नागेलेंड के मुख्य सचीव और पुलिस महादिर्देशक से संपर किया गया कल पुरे दिन स्थीती को मॉनिटर किया गया गुरू मंत्राले द्वारा तुरंत पुर्वत्तर के प्रभारी अपर सचीव को कोही मा बेजा गया जहां उन्होंने आज सुबे नागेलेंड राजे सरकार के मुख्य सचीव एवं अन्य वरिष्ट अधिकारियों और अर्द स स्थीती का विष्टार पूर्ण समिक्सा की है ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि सिग्र सामान्य स्थीती बहाल हो यह निने लिया गया है कि सभी एजंचियों को यह सुनिश्चित करना चाहिए कि विद्रियों के खिलाप अभ्यान चलाते समय भविश्य में ऐसी कोई दुर्भाग्यपुन घटना की पुन्रावृति न हो सरकार स्थिती पर शुक्समता से नजर रख रही है और शेत्र में सान्ती और सोहाज सुनिश्चित करने के लिए आवसक्ता अनुसार जरूरी उपाय भी किये जा रहे हैं राज्यपदाद प्राधिकारियों ने एत्या व्यक्त करती है और मुतकों के परिवारों के प्रति गहरी सम्वेदना व्यक्त करती है।